Welcome to our new video of Sintex Industries Limited. तो फ्रेंड्स, सिंटेक्स इंडस्ट्री जो पिछले वन मंथ में जो है कंटिन्यूसली गिरावट दे रहा था एक अच्छी खासी ऊंचाइयों के बाद, वो कंटिन्यूसली हमें अपर सर्किट देता हुआ नजर आ रहा है। अभी जो लो बनाया था इसने गिरावट में वो था 6.40 और वहाँ से आगे एक अच्छी रैली हमें अभी देखने को मिल रही है और वो मोमेंटम हमें कंटिन्यू दिखने को मिला है जो लास्ट ट्रेडिंग वीक था उसमें। लेकिन क्या रीजंस थे इस उछाल के पीछे वो हम जानने की कोशिश करेंगे और उससे पहले ये भी समझना बहुत ज़रूरी है कि ये गिरावट क्यों आई थी जो इतना अच्छा रैली देखे गई थी। तो दोनों पॉइंट हम डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप लोगों के लिए, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो जो है मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, यहाँ से आगे जो रैली देखने को मिली थी हमें अराउंड टू टू थ्री रुपीज़ से, वो इसलिए देखने को मिली थी क्योंकि ये जो बैंकरप्ट कंपनी है सिंटेक्स, इसको रिलायंस वेल्सपन ग्रुप और ऐसे पांच बड़ी बड़ी कंपनियां थी जो खरीदना चाहती थी रिजोल्वेंसी प्रोसेस के थ्रू। तो यहाँ पे उसकी प्रोसेस स्टार्ट हुई थी और इसने 19.40 बी एस सी पे और एन एस सी पे 20.35 का हाई बनाया था। और उसके बाद एक अपडेट ऐसा आया था जो कि आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। वहाँ पे ऐसा प्रपोजल रखा गया था बाइंग कंपनी से, जो हाईएस्ट बिडर थे, उन्होंने ऐसा बोला था कि ये कंपनी वो खरीदेंगे लेकिन उनके कुछ रूल्स थे, उन रूल्स की लिस्ट बहुत बड़ी थी, लेकिन वन ऑफ द रूल उसमें ये था कि जब ये कंपनी वो खरीदेंगे वो इस कंपनी को जो है डिलिस्ट कर देंगे, इसके जो इक्विटी वो बाय करेंगे वो पेरेंट कंपनी के साथ या जो भी नया एंटिटी क्रिएट करेंगे उसके साथ जो है मर्ज करेंगे। तो उससे क्या पॉसिबिलिटी वहाँ पे उस रिपोर्ट में देखने को मिली थी कि इस पर्टिकुलर शेयर का प्राइस ज़ीरो हो सकता है या फिर ये डीलिस्ट भी हो सकता है। तो वही चीज़ें जो वहाँ पे गलत इंप्रेशन देखे गई सिंटेक्स से वो न्यूज़ की वजह से, और वहाँ से हमें कंटिन्यूसली लोअर सर्किट देखने को मिला और लोअर सर्किट 6.40 पे आके रुका, लेकिन यहाँ से आगे जो है रैली हमें देखने को मिली फिर से। तो ये रैली क्यों देखने को मिली फिर जब डिलिस्ट करने की बात की जा रही थी, तो इसके पीछे का अपडेट ये है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। Sintex Industries insolvency in final stages, company revises revised bid. तो कंपनी रिसीव्स रिवाइज्ड बिड। तो यहाँ पे रिवाइज बिड, अ, मतलब क्या हुआ कि पहले जो बोली लगाई गई थी कंपनियों की तरफ से और जो उनका इंसॉल्वेंसी प्रोसेस था, उस प्रोसेस के थ्रू जो रूल्स लगाए गए थे उस रूल्स को जो है, अ, रिकॉल करने के लिए जो है यहाँ पे बोला गया था। और वही यहाँ पे जो हुआ है हमें कि फाइनल स्टेज में हमें देखने को मिल रहा है कि रिवाइज करने को बोले थे वो रूल्स की कुछ रूल्स ऐसे थे जो इस रिजोल्यूशन प्लान में जो है एक्सेप्टेड नहीं थे रिजोल्यूशन कमेटी की तरफ से, और यहाँ पे आप देखिए revised resolution plan received from all four PRAs shall be evaluated by the interim resolution professional and then shall be placed before the committee of creditors for its further consideration, Sintex Industries had said in the regulatory filing on February 2. तो यहाँ पे देखिए सारे जिन्होंने जो बीड लगाई थी उन्होंने सारों ने जो है उनके रिवाइज प्लान जो है सबमिट किया है रिजोल्यूशन प्रोफेशनल्स के फ्रंट में। और अभी यहाँ से आगे जो है फाइनल स्टेज में है अभी ये जो है यहाँ पे देखिए Sintex industry insolvency in final stages, company receives revise bid. तो अभी कुछ रूल्स थे उनको रिवाइज करने को बोला था और बिड्स भी जो है कंपनी के प्राइस के हिसाब से नहीं थी, तो उसकी वजह से फिर से जो है रिवाइज, अ, जो है बिडिंग यहाँ पे ऑफ, अ, पूछी गई थी और वही अभी चारों कंपनियों ने जो भी इंटरेस्टेड है उन्होंने रिवाइज, अ, जो डिसीजन था उनका फंड के थ्रू या रूल्स के थ्रू वो अभी रिप्रेजेंट किया है और अभी ये फाइनल स्टेजेस में। अभी यहाँ से आगे डिसाइड होगा कि कौन सी कंपनी ये पर्टिकुलर बिड जीतती है और उसी के हिसाब से जो है अभी नए ओनर्स वो रहेंगे। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे ऐसा कहीं पे एक्सपोज नहीं किया गया है किसी भी न्यूज़ में अभी तक कि अगर ये कंपनी कोई भी ग्रुप बाय करता है उसके बाद इस पर्टिकुलर लिस्टेड शेयर के साथ क्या होगा। यहाँ पे कोई ऐसी डिटेल्स नहीं कि डीलिस्ट होगा या फिर बना रहेगा। अगर बना रहेगा तो बहुत अच्छे रिटर्न देगा, लेकिन अगर डीलिस्ट होगा तो वहाँ पे मे बी रिस्क के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो एवरी पेनी स्टॉक, जितने भी पेनी स्टॉक्स होते हैं वहाँ पे हमेशा रिस्क रहता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे भी वही पिक्चर है, यहाँ पे भी रिस्क इन्वॉल्व है। जब तक मुझे ऐसा लगता है कि जब तक वो न्यूज़ नहीं आती है कि नए बायर्स ने इसको बाय किया और बाय करने के बाद जो वो क्या करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर शेयर के बाद, तब तक यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व करना जो है थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। लेकिन अगर आप कुछ अमाउंट के साथ अगर रिस्क ले सकते हो, जैसे एक मिनिमल अकाउंट जो आपको रिस्क बेयर करने के हिसाब से आपको सही लगता हो, वो आप यहाँ पे as a risk taking opportunity बोल के डाल सकते हो। क्योंकि अगर यहाँ पे रहता है और नए जो रूल्स इम्पोज किए गए थे और उन रूल्स के हिसाब से जो रिजॉल्व रिजोल्यूशन प्लान जो है कंपनी की तरफ से जो है रिप्रेजेंट किया गया है रिवाइज करके, तो उसके हिसाब से अगर ये डिलीस्ट नहीं होता है तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। क्योंकि लास्ट वन ईयर का है 20.35 और इसका फाइव इयर्स का है 121 और ऑल टाइम मैक्स की अगर हम बात करेंगे तो 304 है। तो अगर यहाँ पे रिलायंस कंपनी जो है इसको बाय करती है या कोई भी कंपनी इसको बाय करती है और बहुत अच्छे से जो है वो इनके प्लान्स एग्जीक्यूट करते हैं इस कंपनी को ग्रो करने में, तो डेफिनेटली हमें शेयर में बहुत अच्छी तेज़ी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन वो अपडेट आने के लिए प्लीज़ वेट कीजिए। जिनको भी रिस्क नहीं लेना है उनके लिए मैं बोल रहा हूँ पर्टिकुलरली, तो मेरे चैनल के थ्रू आपको उसका भी अपडेट ज़रूर मिल जाएगा, जिस तरीके से जो है अपडेट आएगा सिंटेक्स का कि किस कंपनी ने बाय किया है और किस तरीके का प्लान है। तो जैसे ये डिटेल्स आएंगी मैं इमीडिएटली वीडियो बना के आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। Thank you for watching this video.